हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ने वाले हैं इनकम टैक्स के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं previous year क्या होता है एंड assessment year क्या होता है। previous year का मतलब होता है जिस साल हम इनकम कमाते हैं, assessment year का मतलब होता है जिस साल मैंने इनकम कमाई उससे नेक्स्ट ईयर हम टैक्स भरते हैं, उसको बोलते हैं assessment year. आइए इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे सबसे पहले आ जाते हैं, यहाँ पर जो ईयर अपना चल रहा है उसके हिसाब से previous year कौन सा है अपना 22, 23 एंड assessment year उससे नेक्स्ट है 23 एंड 24। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं assessment year, राइट। तो यहाँ पे लिख रखा है the term has been defined under section 2 sub section 9। एक तो ये याद रखना, assessment year की डेफिनेशन यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। और ये assessment year कितने महीने का होता है सर? ये 12 महीने का होता है, 12 मंथ का होता है। कब से स्टार्ट होता है सर? जैसे कि आपको पता है अकाउंटिंग ईयर स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, वैसे ही इसको स्टार्ट करेंगे, right. The year in which income is earned, क्या लिख रखा है? The year in which income is earned, तो जिस साल पैसे कमाए उसको क्या बोलते हैं? वही तो previous year है। Is the previous year लिख रखा है ना। And such income is taxable in immediately following year which is assessment year. मतलब जिस साल आपने इनकम कमाई उससे अगले साल आप टैक्स भरोगे। जिस साल इनकम कमाई वो previous year, और जिस साल टैक्स भरना है वो आपका assessment year. The income earned in the previous year, अगर मेरा previous year अभी कौन सा चल रहा है 22, 23, तो टैक्स कब भरूंगा मैं, ठीक है ना, 23, 24, तो ये 23, 24 assessment year हो जाएगा और ये मेरा previous year हो जाएगा। I hope clear होगा। आगे चलते हैं और डिटेल डिस्कस करते हैं। यहाँ पे क्या बोल रखा है, assessment year always start from, हमेशा assessment year कब स्टार्ट होएगा? फर्स्ट अप्रैल से, ठीक है ना। It is always a period of 12 month, और हमेशा 12 महीने का होएगा, ये बातें ध्यान रखना। अब डिटेल में डिस्कस करेंगे previous year. हालांकि previous year आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि भाई previous year का मतलब होता है जिस साल आपने इनकम कमाई, लेकिन इसको डिफाइन किस सेक्शन में किया गया है? सेक्शन 3 है, उसके अंदर डिफाइन किया गया है। It means the financial year immediately preceding the assessment year, मतलब वो फाइनेंशियल ईयर कौन सा, इमीडिएटली प्रीसीडिंग, प्रीसीडिंग मतलब पिछले वाला, assessment year से पहले वाला साल। As mentioned earlier, income earned during the previous year is taxable assessment year. जैसा कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि जिस साल आप इनकम कमाओगे वो previous year है और उससे नेक्स्ट ईयर आप टैक्स भरोगे वो assessment year आपका, राइट। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, very important, very important, business और प्रोफेशन के लिए कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बिजनेस है अगर आपका या कोई प्रोफेशन है, जैसे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट का प्रोफेशन है, लॉयर का या किस तरीके का, newly setup during the financial year, मतलब अगर किसी साल, जरूरी थोड़ी है कि मैं फर्स्ट अप्रैल से ही बिजनेस स्टार्ट करूंगा, मैं तो किसी भी डेट से स्टार्ट कर सकता हूं, तो उस टाइम पर मेरा क्या होएगा previous year या क्या की चीजें रहेगी उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। क्या कहता है ये, in such a case previous year, यहाँ पे ध्यान से पढ़ना, previous year shall be period beginning on the date of setting up. क्या कहता है, जिस टाइम पे आपने बिजनेस सेटअप किया है या जिस टाइम पे आपने प्रोफेशन सेटअप किया है वहां से शुरुआत करके 31 मार्च को आपका साल खत्म हो जाएगा। आइए इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहला एक एग्जाम्पल दे रखा है, ए इज रनिंग, मान लेते हैं मैं ए हूँ, A is running a business, मैं बिजनेस कर रहा हूँ 93 से, ठीक है ना, 1993 से मैं बिजनेस कर रहा हूँ अपना। डिटरमाइन द previous year, तो मेरे को previous year डिटरमाइन करना है अपना, राइट। तो assessment year, assessment year कौन सा है अपना अभी जो चल रहा है 23-24, तो इससे पिछला साल कौन सा होएगा 22-23, राइट। तो वो मेरा क्या हो जाएगा previous year, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं आपको। आगे कहता है ये चार्टर्ड अकाउंटेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या होता है, एक प्रोफेशन है ना भाई, है ना। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या है, एक, एक प्रोफेशन है, बिजनेस और प्रोफेशन के लिए अलग बताया था, है ना, याद है ना, एक पॉइंट बताया था। ये कहता है कब, मान लेते हैं मैंने एक अपना प्रोफेशन शुरू किया फर्स्ट जुलाई 22 को, राइट। तो determine the previous year for the assessment year 23-24 में assessment year है, उससे पिछला साल हो जाएगा हमारा कौन सा 22-23। लेकिन आपका जो बिजनेस सेटअप हुआ है वो कब, प्रोफेशन, सॉरी आपका प्रोफेशन सेटअप कब हुआ है फर्स्ट जुलाई को, तो फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा आपका, लेकिन खत्म होएगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को, इसे बोलेंगे previous year. I hope clear है। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब, नेक्स्ट टॉपिक देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। बाय।